सुधीर सोनी, इनका सवाल है कि इतने सब प्रूफ्स होने के बावजूद ये सुंदरदास महाराज जेल में क्यों नहीं है? देखिए, उस समय में, ये 85 86 की बात है, उस समय में ऐसा कोई कानून नहीं था कि जिसके आधार पर महाराज के खिलाफ कोई कंप्लेंट न होने के बावजूद कोई स्त्री अगर बलात्कार का आरोप करती है तो ये संभव था, और महाराज के खिलाफ कोई इस ढंग का बलात्कार का आरोप करने की हिम्मत नहीं करता है। उसके पीछे के दो कारण। वो स्त्रियाँ खुद बलात्कार करना, बलात्कार का आरोप करना नहीं चाहती क्योंकि वो खुद उसका हिस्सा बन चुकी है। जिस स्त्री का शोषण होता है, जिसको जबरदस्ती जाना पड़ता है, क्योंकि महाराज को बहुत पसंद आई है, बहुत सुंदर है, महाराज को बहुत आनंद देती है, ऐसा महाराज को लगता है, महाराज उसको बार-बार बुलाते हैं, काम छोड़कर उसको जाना पड़ता है। इसके बावजूद वो महाराष्ट्र के, महाराज के खिलाफ कंप्लेंट करने की हिम्मत नहीं करेगी, क्योंकि उसको सही में डर लगता है कि महाराज गुस्सा हो जाएंगे तो मेरा नुकसान कर देंगे। उनमें आध्यात्मिक शक्ति होने के कारण, दैवी शक्ति होने के कारण मेरा नुकसान कर देंगे, मेरे पति का नुकसान करेंगे, मेरे बच्चों को मार डालेंगे। यानी उनके दैवी शक्ति के आधार पर, उनमें जो आध्यात्मिक शक्ति है उसके आधार पर यह डर उनके मन में बहुत होता है। और इसीलिए कहा कि एक जमाने में मैं भक्त था, तो भक्त की भावना, भक्त का डर मैं बहुत अच्छे ढंग से समझ सकता हूं। समझो पति को पता चल गया कि मेरे स्त्री का इसने भोग लिया है, वो कंप्लेंट कर सकता है। पुराना कानून वैसा था, अभी अभी वो कानून को हटा देने की बात हो रही है, यानी सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया है, क्योंकि उस कानून के तहत पत्नी पति की संपत्ति मानी जाती थी और उसके साथ में अगर किसी ने भोग किया तो उस पुरुष को दोषी माना जा सकता था। लेकिन कौन पुरुष ये हिम्मत करेगा ऐसे कंप्लेंट करने का? उसमें उसकी ही बदनामी होती है। और वो भी डरता है महाराज की जो भी धर्म सत्ता है, ये धर्म सत्ता के अलग-अलग प्रभाव होते हैं। अब व्यापारी कम्युनिटी में अगर बहिष्कार डाल दिया तो तो व्यापारी नहीं कर पाएगा, उसके साथ में कोई रिलेशन नहीं रखेगा, ये तो असंभव सी बात है। जब पूरा का पूरा वातावरण उसके खिलाफ होता है, जैसा हुआ नागपुर के केस के बाद में, कम से कम विदर्भ और महाराष्ट्र के रामस्नेही पंथ के लोगों में, और वो सब पंथ पूरे देश का एक दूसरे के साथ में जुड़ा हुआ होता है, इसलिए तो इतना विरोधी वातावरण पनपा। और जो प्रमुख बन चुका था वो बर-, आगे चलकर रहा नहीं, ऐसा दिख रहा है।
लेकिन ये जाहिर तरीके से करने को तैयार नहीं, क्योंकि उनकी इज्जत प्रतिष्ठा सब इसके साथ में जुड़ी हुई होती है। ये बोलते वक्त जब मैं रामस्नेही पंथ का नाम लेता हूं तब भी मुझे ऐसा लगता है कि इन लोगों को पर क्या परिणाम होता होगा उसका, मैंने लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। मैं स्त्रियों के नाम टाल देता हूं, जिन फैमिलीज का इसमें इन्वॉल्वमेंट है उनके नाम टाल देता हूं, लेकिन रामस्नेही पंथ का नाम भी टाल दूं तो क्या बताऊं लोगों को। एक बाबा था ऐसा ऐसा करता था, ऐसा कहने के बाद में लोग भी विश्वास नहीं रहे रखेंगे और उसका परिणाम भी नहीं मिलेगा। इसलिए ये जाहिर तरीके से कोई कंप्लेंट करने को आगे आता नहीं। ये सबसे बड़ी दिक्कत थी। यानी इसके पहले स्त्रियों के साथ में इस ढंग के शोषण करने वाले जो भी बाबा थे, किसी को हम जेल नहीं भेज पाए, केवल हमको उस, उनको एक्सपोज कर पाए। वो मेरी हिम्मत, मेरे पेपर्स की हिम्मत, मेरे प्रकाशन की हिम्मत, इसके आधार पर, क्योंकि इसके बारे में तो काफी पुलिस केस हो सकती है। मैं दैनिक लोकमत का बहुत आभारी हूं। मेरा पूरा मोमेंट दैनिक लोकमत ने खड़ा किया है। 1983 से 90 तक मैं दैनिक लोकमत में लिखता था। मेरे हर हफ्ते आने वाले अंधविश्वास के खिलाफ के जो आर्टिकल्स थे उसमें हर में चार चार पांच पांच डिफेमेशन केसेस हो सकती थी। नंबर वन पेपर था विदर्भ खानदेश का और मराठवाड़ा में भी। अभी तो महाराष्ट्र का नंबर वन पेपर है वो। सेल्स का विचार किया जाए तो उन लोगों ने कभी भी नाम के साथ में छापने के बारे में हिचकिचाहट नहीं दिखाई। केवल शुरुआत में एक दो साल तक मुझे हर प्रूफ उनके सामने रखना पड़ता था। बाद में उनका इतना विश्वास निर्माण हुआ कि मुझे प्रूफ भी संपादक के सामने रखने की जरूरत नहीं थी। वो तो जानते थे कि ये सब तैयारी कर कर ही आया होगा, तभी इसने लिखा है, अदरवाइज ये लिखने की हिम्मत ही नहीं करता। मैंने दूसरे पेपर्स में भी लिखने के बाद में कोशिश की। जब मैं बंबई शिफ्ट हुआ, ये नाम नहीं चाहिए, वो नाम नहीं चाहिए, तय हुआ था एक दो साल कॉलम चलाऊंगा, सबसे बड़ा महाराष्ट्र का पेपर। इतनी लोगों की गालियां खाते गया मैं छह माह में ही, क्योंकि हर आर्टिकल में एक बाबा ऐसा ऐसा करता था, एक ऐसी देवी ऐसी ऐसी करती थी, नाम ने कुछ नहीं। लोग बोलते थे ये क्या काल्पनिक कथा है आप लिख रहे हो। महाराष्ट्र का सबसे बड़ा पेपर नाम के साथ मैं छापने को तैयार नहीं, क्योंकि जब डिफेमेशन केस होती है तो सबसे ज्यादा तकलीफ संपादक और मालिक को होती है, इसलिए उसके लिए बहुत बड़ा जिगरा चाहिए।
बहुत बड़ी हिम्मत चाहिए। ये दैनिक लोकमत ने दिखाई है। दैनिक लोकमत ने मेरी मूवमेंट बड़ी की और हम मूवमेंट के कारण में पेपर भी बड़ा हुआ। ऐसा वो साथ साथ में चलता रहा। ये मेरा ताकतवर शस्त्र था। तो ये बाबाओं के बारे में लिख सके और उसको एक्सपोज कर सके, नहीं तो मैं भाषण दे देकर कितने दे सकता था। हर भाषण में बाबा का नाम लेकर बोल रहा हूं, उतना ही मेरे हाथ में था, दूसरा कोई साधन तो था नहीं। लेकिन पेपर में एक बार छप के आने के बाद में उसके खिलाफ डिफेमेशन की केस करने की वो बाबा हिम्मत नहीं कर रहा है, क्योंकि सभी बातें सामने आएगी, इस बात को वो डर रहा है। इस कारण तो क्रेडिबिलिटी बड़े पैमाने पर बढ़ते गई। तब कानून नहीं था, लेकिन अब कानून आया। जादू टोना विरोधी कानून महाराष्ट्र में आया। ये जो महाराष्ट्र का जो जादू टोना विरोधी कानून बना है, उसका हर शब्द फाइनल करने का अवसर मुझे प्राप्त हुआ। और उसमें ये जो ग्यारहवां शेड्यूल में कलम है, उसके बारे में मैंने ऑलरेडी लास्ट क्वेश्चन का आंसर देते हुए आंसर दिया है। अभी अगर कोई बाबा किसी का शोषण करता है इस ढंग से, तो उसके खिलाफ केस दर्ज हो सकती है। जिस स्त्री का उसने शोषण किया वो भी अगर कंप्लेंट करने को तैयार नहीं, तो उसके फैमिली मेंबर्स ने कंप्लेंट करने की तैयारी दिखाई तो भी हो सकता है। अगर फैमिली मेंबर्स भी कंप्लेंट करने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन जो दक्षता अधिकारी है, विजिलेंस ऑफिसर है, जो इंस्पेक्टर है, जिसके ऊपर ये जिम्मेदारी दी गई है, वो अगर कन्विंस हो जाए कि इस ढंग का ये बाबा शोषण करता है, तो उसको वो कलम लगाया जा सकता है, उसको अंदर भेजा जा सकता है। जो रत्नागिरी में पाटिल बाबा के बारे में हुआ, उसमें कंप्लेंट करने वाले कोई पीड़ित व्यक्ति या उनके फैमिली मेंबर्स नहीं थे, इसके बावजूद पुलिस कर सकी। तो ये कानून बहुत व्यापक और अच्छा बना है आज के जमाने में, इसलिए इन लोगों को अभी जेल में भेजा जा सकता है। लेकिन यह भी इतना आसान नहीं है। एक जो बाबा होता है उसका पॉलिटिकल ऑरा इतना बड़ा होता है कि उसके खिलाफ कदम उठाने के लिए अगर घर के मेंबर्स कंप्लेंट करने के लिए तैयार नहीं है तो पुलिस में हिम्मत दिखानी चाहिए। पुलिस में हिम्मत दिखाने वाले अधिकारी कितने होते हैं, और उसमें अगर पॉलिटिकल हस्तक्षेप रहे ऊपर से तो फिर बड़ी दिक्कत आ जाती है, वो अलग से एक फाइट हो जाती है। लेकिन फिर भी ये कानून होने के कारण काफी आधार है। अभी ये इन बाबाओं को अंदर भेजा जा सकता है, एक नया द्वार खुल गया है, पहले तो बहुत मुश्किल था।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।